नमस्कार, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम बात करेंगे डिफरेंट काइंड के हमारे foundry tools के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Shovel की। ये होता क्या है? देखिए, ये हमारा एक टूल होता है जो कि एक तरफ से तो स्क्वायर पैन होता है और दूसरी तरफ से इसका यहाँ पे हैंडल होता है। ये हैंडल जनरली वुडन का भी हो सकता है, मेटेलिक भी हो सकता है। जनरली इसको थोड़ा लाइट बनाने के लिए हम यहाँ पे वुडन हैंडल का यूज करते हैं। इसका जो फ्रंट फेस है इसको कहा जाता है स्क्वायर पेन। ये करता क्या है, इसका मेन फंक्शन ये होता है कि जो हमारा मोल्डिंग सैंड जो यूज होता है उसको एक तो मिक्स करता है। क्यों? क्योंकि मोल्डिंग सैंड हमारा एक मिक्सचर है सिलिका का, क्ले का, मॉइस्चर का और एडिटिव्स का, तो उन सबको मिक्स करने में काम आता है। दूसरा, मिक्स करने के बाद एक स्थान से दूसरे स्थान में मूव करने के लिए भी हम इसका यूज करते हैं। तो ये था हमारा Shovel के बारे में। नेक्स्ट बात करते हैं हम Riddle की। देखिए, इसको Sleeve के नाम से भी जाना जाता है। ये Sleeve भी है जिसे आप हिंदी में छन्नी के नाम से भी अच्छे से जानते हैं। इसका काम क्या होता है, जैसा कि आपको पता भी होगा, मेनली इसका यूज जो होता है अनवांटेड मटेरियल्स को हटाने के लिए होता है हमारे मोल्डिंग सैंड के अंदर से। वो अनवांटेड मटेरियल क्या हो सकते हैं, वो हमारा बड़ा बड़ा लकड़ी का कोई टुकड़ा आ जाए उसके अंदर, ठीक है, या कोई पत्थर आ जाए, स्टोन आ जाए, या कोई हैवी मेटल आ जाए, जो नहीं चाहते हम कि मोल्ड, हमारे मोल्डिंग सैंड का पार्ट बने, तो उसको हटाने के लिए हम यहाँ पे Riddle का यूज करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम Trowel की। ये क्या होता है, देखिए Trowel दो टाइप में आता है। यहाँ पे जगह कम थी तो मैंने एक बनाया है थोड़ा एज शेप में, दूसरा जो होता है वो स्क्वायर शेप में होता है। फंक्शन सेम है। एक तो इसमें मेटेलिक ब्लेड होता है जो कि परफेक्टली स्मूथ होता है और फ्लैट होता है। दूसरा ये हमारा एक वुडन हैंडल से कनेक्ट होता है। काम इसका होता है एक तो रिपेयर करने का और दूसरा एज ए फिनिशिंग टूल हमारा मोल्डिंग में काम किया जाता है। इसका यूज यही है। बात करते हैं vent wire की। देखिए, एक तो ये हमारा वायर होता है और जो वायर होता है बहुत थोड़ा हार्ड मटेरियल का बनाया जाता है, या फिर ये हमारा स्टील की बहुत बारीक, बहुत छोटी, बहुत पतली रोड भी हो सकती है। इसका मेन फंक्शन क्या होता है, इसका मेन फंक्शन ये होता है कि मोल्डिंग सैंड के अंदर हमें ओपनिंग क्रिएट करनी होती है। इन ओपनिंग को कहा जाता है वेंट्स, ठीक है। कैसे क्रिएट करता है, क्योंकि इसका एक एज तो आप देखेंगे ये हमारा एज है जो कि बहुत पॉइंटेड है, बहुत नुकीला है, और दूसरा हमारा हैंडल के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे हम हैंडल से प्रेशर देकर वुडन सैंड के अंदर इसको पुश करते हैं और ओपनिंग जिसको वेंट कहा जाता है इससे प्रोवाइड की जाती है। वेंट से करते क्या है, वेंट होती है जो हमारी अनवांटेड गैसेस होती है जो मेटल पो, मेटल को पोर करते समय जो डेवलप होती है उनको निकालने का काम करता है। तो ये हमारा vent wire है। बात करते हैं हम strike off bar की। देखिए, एक तो ये बार है, इसका एक सरफेस, कोई सा भी एक सरफेस जो होता है वो प्योर ट्रू होता है, ठीक है, प्योर ट्रूनेस होती है। ट्रूनेस का मतलब एकदम परफेक्टली स्मूथ होता है और फ्लैट होता है। यहाँ काम क्या किया जाता है इसका? इसका जो मेन काम होता है कि जब रैमरिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी होती है, उसके बाद जो हमारी सरफेस होती है वो अनइवन होती है, तो तब हम यहाँ पे strike off bar का यूज़ करते हैं और उस फ्लैट सरफेस, मतलब जो सरफेस होती है उसको परफेक्टली स्मूथ और फ्लैट बनाया जाता है strike off bar का यूज़ करके ट्रू सरफेस के द्वारा। बात करते हैं बेलो की। देखिए बेलो क्या है, एक तरह से ये समझ लीजिए हमारे एक एयर स्टोरेज डिवाइस है। यानी हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसमें देखिए एक ऊपर का हैंडल है, ये नीचे हैंडल है। जब आप इसको अप लिफ्ट करेंगे, दोनों तरफ से अप करेंगे, तब इसके अंदर एयर भर जाती है। बाद में आप इसे जब नीचे प्रेस करेंगे तो एयर बहुत हाई प्रेशर से इस नोजल से बाहर जाती है। तो आजकल देखेंगे इसकी जगह बहुत सारे हमारे हाई प्रेशराइज पाइप यूज़ किए जाते हैं, मगर फिर भी छोटी-छोटी जो हमारी वर्कशॉप होती है या फिर बहुत जगह पे आपको बेलो देखने को इजीली मिल जाएंगे। इनका काम क्या होता है कि जो हमारी सरफेस होती है उसके ऊपर जो हमारा लूज सैंड रह जाता है उसको हम एयर प्रेशर के द्वारा हटा देते हैं। चलिए बात करते हैं DrawSpike की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका काम क्या होता है, पहले इसके थोड़े कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। एक तो ये टेपर बार होती है, यानी कि धीरे-धीरे वो नुकीली होती चली जाती है। जो इसका पॉइंटेड एंड होता है वहाँ पे हम यहाँ पे इसमें कुछ थ्रेडेड प्रोवाइड करते हैं। ये थ्रेड हो सकती है या कुछ ऐसी फ्रिक्शन होल्डिंग ग्रिप भी हो सकती है, यानी यहाँ पे हम एक तरह से फ्रिक्शन प्रोवाइड करते हैं। और दूसरा एंड जो होता है हम उसे नॉब शेप का बना सकते हैं या ये सर्कुलर भी हो सकता है। इसका काम क्या है, इसका काम देखिए, ये हमारा जो सैंड होता है उसको हमें निकालने का जब काम होता है तब वहाँ पे हम इसका यूज़ करते हैं। ड्रॉ मतलब खींचना और स्पाइक एक तरह से आपकी ये जो टूल है उसको कहेंगे। यानी मेन काम इसका है हमारा जो मोल्डिंग सैंड जो तैयार हुआ है, जो सॉलिड हो गया है, उसको पैटर्न से बाहर निकालना, इसको कहते हैं DrawSpike. देखिए बात करते हैं mallet की। Mallet क्या है, mallet एक टूल होता है जिसका काम हमारा सैंड को यूनिफॉर्मली चारों तरफ से कंप्रेस करना होता है ताकि हमारा जो सैंड है वो हर एक कोने तक पहुंच जाए और हमारा एक थोड़ा टाइट मोल्डिंग बन सके। जो हमारा mallet होता है ये जनरली वुडन होते हैं और जो हमारा हैमर होता है वो वुडन भी हो सकता है और मेटेलिक भी हो सकता है। इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखी है, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। मेनली यहाँ पे इसका जो काम है वो पैकिंग करने का होगा, पैकिंग ऑफ सैंड। देखिए बात करते हैं swab की। Swab एक टूल है जिसका मेनली काम हमारा मॉइस्चर करने का होता है, मतलब मॉइस्चराइजिंग करने का होता है। क्या करते हैं, देखिए इसमें एक बैलून शेप का होता है और दूसरी तरफ इसमें कुछ हमारे फाइबर हेयर होते हैं, यानी फाइबर ब्रश टाइप के होते हैं। इसके अंदर वाटर भरा रहता है हमेशा, जिसके कारण जब हमें माउल्ड को बाहर निकालना होता है पैटर्न से, तब हम उसके चारों एज को थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर प्रोवाइड करते हैं ताकि वो इजीली बाहर आ जाए। तो swab हमारा मॉइस्चर प्रोवाइड करने वाला एक टूल है।
बात करते हैं lifter की। देखिए lifter बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और एग्जाम में भी यही पूछता है कि lifter काम क्या करता है। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं lifter मतलब लिफ्ट करने का काम करेगा, नहीं, लिफ्ट करने का काम जो मोल्ड, मोल्ड को करता है वो है DrawSpike, जैसा भी हमने डिस्कस किया। तो lifter क्या करता है, तो lifter जो होता है, एक तो देखिए ये हमारा बहुत पतला बहुत बारीक स्टील का बनाया जाता है, ये एक 90 डिग्री पे यहाँ पे बेंड होता है। तो क्या होता है, जो हमारा मोल्डिंग होता है, मोल्डिंग सैंड, उसमें इसका मेनली यहाँ पे काम जो आ जाता है वो एक तो स्मूथ करने का होता है, और स्मूथ करने के बाद अगर हमारी कुछ क्लीनिंग रिक्वायर रिक्वायरमेंट है, रिक्वायर्ड है, तो ये एज ए क्लीनिंग एजेंट भी काम करता है। यानी वहाँ से आप देखेंगे नीचे डालेंगे और अनवांटेड सैंड को भी बाहर निकाल सकते हैं, तो एज ए क्लीनिंग भी काम कर सकता है और एज ए स्मूथनर भी काम कर सकता है। बात करते हैं लास्ट स्लिक की। स्लिक ऐसा टूल होता है, एक एंड पे तो उसमें यहाँ पे ब्लेड होता है जैसा कि हमने यहाँ पे Trowel में भी देखा था, और दूसरे एंड पे यहाँ पे कुछ स्पून शेप होती है। ये काम क्या करता है, देखिए इसका काम सेम हमारा Trowel का जैसे ही है, यानी रिपेयरिंग भी करता है और फिनिशिंग भी देता है। मगर ये हमारे Trowel से इस तरह डिफरेंट है कि इसका मेनली काम जब आता है जब हम मोल्ड को पैटर्न से बाहर निकाल लेते हैं, तो उसके बाद अगर हमें कुछ रिपेयर करनी पड़े या फिर कुछ हमें फिनिशिंग देनी पड़े तो हम यहाँ पे यूज़ करते हैं स्लिक। अदरवाइज ड्यूरिंग हम जब पैटर्न में काम कर रहे होते हैं तब वहाँ यूज़ करते हैं हम Trowel. तो इसका भी काम हमारा हो गया फिनिशिंग देना और रिपेयरिंग करना। देखिए अगर मैं lifter को और इस स्लिक को आपस में मिला दूं और एक ऐसा टूल बना दूं कि जो lifter का भी काम करे और स्लिक का भी काम करे, तो उसको वहाँ पे कहा जाता है Yanke lifter, Y A N K E, Yanke lifter. तो ये एक ऐसा टूल है जो कि lifter भी है और slicks भी है। तो ये था दोस्तों आज हमारा foundry tools के बारे में। Thank you for watching.